minecraft live 2023 finally खत्म हो चुका है एंड इसमें minecraft को लेकर काफी सारी नई एक्साइटिंग अनाउंसमेंट्स मिली हैं। इनमें उन्होंने minecraft के अपकमिंग अपडेट 1.21 के बारे में बताया, mob vote 2023 के रिजल्ट्स भी बताए एंड इन सब चीजों के अलावा minecraft डंजन से कुछ अपडेट एंड minecraft की कुछ अपकमिंग DLCs के बारे में भी बात करी है। साथ ही नेक्स्ट ईयर 2024 में minecraft की 15th anniversary भी है, तो उसको लेकर भी कुछ बातें पता लगी है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ एंड कोशिश मेरी यही रहेगी कि यार इस वीडियो से ही आपका सारा काम हो जाए एंड आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत ही ना पड़े। सो इसलिए एंड तक बने रहना। सबसे पहले बात करते हैं minecraft अपडेट 1.21 की। तो minecraft 1.21 update में ऐड होने वाला सबसे पहला फीचर एक ब्रांड न्यू स्ट्रक्चर का एडिशन है, जिसे हम ट्रायल चेंबर्स के नाम से जानेंगे। ये बेसिकली एक अंडरग्राउंड डंजन्स है जिसे कॉपर के डिफरेंट सेट्स एंड कुछ टफ ब्लॉक्स का यूज करके क्रिएट किया गया है एंड ये सारे ब्लॉक्स भी इसी अपडेट में ऐड होंगे। इन चेंबर्स में हमें कॉपर बल्ब नाम का एक न्यू लाइट सोर्स ब्लॉक भी देखने को मिलेगा जो इसी अपडेट में ऐड हुआ है। ये trial chambers dark and mysterious structures हैं जिन्हें प्लेयर्स को यूनिक वे में चैलेंज करने के लिए बिल्ड किया गया है। इन चेंबर्स में हमें ट्रैप्स, पजल्स, मेज जैसे एरियाज एक्सप्लोर करने होंगे and different different combat trials के थ्रू वहां होने वाले चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा एंड इन एक्सचेंज हमें यहाँ काफी ज्यादा वैल्यूएबल रिवॉर्ड्स मिलेंगे। ये चेंबर्स हम प्लेयर्स के minecraft एडवेंचर को और भी ज्यादा नेक्स्ट लेवल ले जाएंगे because इधर हमें इस अपडेट में आने वाला एकदम ही न्यू हॉस्टाइल मॉब ब्रीज देखने को मिलेगा। इसके बारे में मैं अभी बात करता हूँ थोड़ी देर में, बट उससे पहले बात कर लेते हैं कॉपर बल्ब की, जो कि एक न्यू लाइट एमिटिंग ब्लॉक है जो सेम कॉपर की तरह टाइम के साथ ऑक्सीडाइज होता रहेगा और इस ऑक्सीडाइजेशन लेवल से इसकी लाइट की इंटेंसिटी चेंज होती रहेगी। प्लेयर्स इसे वैक्स करके एक पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन लेवल पे लॉक भी कर सकते हैं या फिर इसको एक से स्क्रैप करके एडजस्ट या फिर वैक्स रिमूव भी कर सकते हैं। ये बल्ब सिर्फ फंक्शनल ही नहीं बल्कि विजुअली अपीलिंग भी है, जिससे स्ट्रक्चर्स में रेडस्टोन लार्टेन्स या किसी और बिल्डिंग ब्लॉक की तरह प्लेस किया जा सकता है। Then बात करते हैं ट्रायल स्पॉनर्स की, जो कि स्पॉनर्स का एकदम न्यू ब्रीड है एंड ये ट्रेडिशनल स्पॉनर से एकदम डिफरेंट है। ये लगातार मॉब स्पॉन नहीं करते बल्कि एक बारी में कुछ specific number of mob spawn करते हैं, then थोड़ी देर का ब्रेक लेने के बाद वापस से same bunch of mob spawn करते हैं एंड जो भी मॉब से स्पॉनर स्पॉन करेगा ना उसको मारने पर हमें स्पॉनर कुछ रिवॉर्ड्स भी देगा। एंड सही में यार ये स्पॉनर ना ट्रायल चेंबर्स को और भी ज्यादा चैलेंजिंग बना देता है because एक बारी में बंच ऑफ मॉब से लड़ना सही में काफी डिफिकल्ट होने वाला है। एंड अगर तुम लोग सोच रहे हो कि यार दोस्तों के साथ ये चेंबर्स एक्सप्लोर करना इतना ज्यादा चैलेंजिंग नहीं होगा, then तुम गलत सोच रहे हो because ये ट्रायल स्पॉनर्स ना डिटेक्ट कर लेगा कि यार उसके पास कितने प्लेयर्स हैं एंड उसके अकॉर्डिंग ही वो क्वांटिटी को एडजस्ट कर देगा। ज्यादा प्लेयर्स यानी कि ज्यादा मॉब स्पॉन होंगे। सो सही में यार ये बहुत ही ज्यादा क्रेजी एंड चैलेंजिंग होने वाला है। फिर minecraft के इस नए अपडेट में trial chambers and trial spawners के साथ एक और चैलेंजिंग एलिमेंट ऐड होगा एंड I guess आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। यस, ये है एक brand new hostile mob breeze. इसके बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था। तो ये एक न्यू हॉस्टाइल मॉब है जो कि हमें ट्रायल चेंबर्स में देखने को मिलेगा एंड ये थोड़ा बहुत लुक्स वाइज नेदर के फेरी ब्लेज जैसा होने वाला है। बात करें इसकी शेप एंड एबिलिटी की तो वो काफी हद तक ब्लेज से सिमिलर है। जैसे ब्लेज हम पर फायर बॉल से हमला करता है, वैसे ये डिस्ट्रक्टिव पावर ऑफ विंड का यूज करके हम पर अटैक करता है। ये मॉब विंड के कंडेंस्ड बॉल्स को हमारी तरफ लॉन्च करता है जो किसी प्लेयर या चीज से टकराने पर एक्सप्लोड हो जाते हैं। एंड क्योंकि ये एक्सप्लोजन नॉर्मल वाले एक्सप्लोजन से डिफरेंट है तो उसको डिफरेंशिएट करने के लिए एक न्यू पार्टिकल इफेक्ट भी ऐड किया गया है। अब वैसे तो ये नया मॉब ब्रीज अकेले में इतना ज्यादा डैमेज नहीं करता, लेकिन ये हमारी मूवमेंट को काफी हद तक रोक सकते हैं एंड हमें ट्रैप्स में फंसाकर ज्यादा डैमेज दे सकते हैं एंड यही चीज इन्हें डेडली भी बना देती है।
Then इस अपकमिंग अपडेट में minecraft प्लेयर्स के लिए जो सबसे एक्साइटिंग एडिशन है वो है the crafter, जिसकी हेल्प से हम minecraft में ऑफिशियल ऑटोमेटेड क्राफ्टिंग कर पाएंगे। क्राफ्टर एक नया टूल है जिसकी हेल्प से प्लेयर्स एक स्पेसिफिक रेसिपी को पूरा सेटअप बनाकर ऑटोमेटिकली क्राफ्ट कर लेंगे। इसमें हमें एक new easy to use interface मिलेगा जिससे प्लेयर्स अपने क्राफ्टिंग ग्रिड को कस्टमाइज करके उसमें अपनी रेसिपी के अकॉर्डिंग इंग्रेडिएंट्स डाल देते हैं ताकि वो कोई स्पेसिफिक टूल या ब्लॉक को क्राफ्ट कर सके। रेडस्टोन एक्सपर्ट्स क्राफ्टर्स को अपने क्रिएशंस में यूज करके ट्रू ऑटोमेटेड क्राफ्टिंग कर सकते हैं। साथ ही अब दूसरे रेडस्टोन टूल्स जैसे कि हॉपर्स, डिस्पेंसर्स और ट्रैप चेस्ट भी काम आएंगे, because ये सब कुछ प्लेयर्स को ऑटोमेटिक मास प्रोड्यूस करने में हेल्प करेंगे। एक बार बस सेटअप करने की देरी है इन सब चीजों को, फिर तो एकदम टेंशन फ्री रहना है आपको गेम में, because लगभग सारी चीजें तो ऑटोमेटिकली क्राफ्ट हो जाएंगी। मतलब अब से क्राफ्टिंग इजी एंड एफिशिएंट होने वाली है। फिर इस साल के मॉब वोट में जो तीन मॉब्स नॉमिनेट हुए थे वो हैं the crab, armadillo and penguin. Crab Minecraft mob vote 2023 में नॉमिनेट होने वाला फर्स्ट मॉब था जो हमें स्वैम्प बायोम में देखने को मिलता एंड हम इसे इसका क्लॉ ऑब्टेन कर सकते थे जिसकी हेल्प से हम ब्लॉक्स को दूर तक प्लेस कर पाते। Then armadillo जो कि सेकंड नॉमिनेटेड मॉब था, ये हमें सबाना बायोम की ग्रास में देखने को मिलता and same like real armadillo ये भी डर लगने पर अपने आप को एक बॉल की शेप में रोल कर लेता। इसको मारने पर हमें शूट नाम की एक लूट मिलती जिसकी हेल्प से हम अपने वुल्फ के लिए आर्मर भी बना सकते हैं। Then बात करते हैं इस मॉब वोट के थर्ड एंड फाइनल मॉब की जो कि है पेंगुइन, जो स्टोनी शोर्स बायोम में मिलते हैं एंड क्योंकि ये एम्फीबियस होते हैं जिसका मतलब ये लैंड एंड वाटर दोनों में सर्वाइव कर पाएंगे। एंड इसकी स्पेशलिटी यही थी कि ये अगर वाटर में आपके साथ चल रहे हैं ना तो ये आपकी बोट को एक बूस्ट प्रोवाइड करेगा जिससे आप सी में बोट की हेल्प से एक जगह से दूसरी जगह जल्दी ट्रैवल कर पाओगे। अब इन तीनों मॉब्स में से क्रैब को मिले 32.5% वोट्स, आर्माडिलो को 42.3% वोट्स एंड पेंगुइन को सिर्फ 25.2% वोट्स। भाई कौन है यार ये लोग, कौन है जो कि ऐसे क्यूट पेंगुइन्स को वोट नहीं देता। खैर यार इसका मतलब यही है कि आर्माडिलो ये मॉब वोट जीता है एंड अभी हमें अपकमिंग अपडेट 1.21 में देखने को मिलेगा। वैसे पर्सनली मैं तो चाहता था कि यार ये तीनों ही मॉब्स गेम में ऐड हो जाए, सबसे ज्यादा पेंगुइन, बट कोई बात नहीं यार, एक ऐड हो गया वो भी ठीक है, अब लोगों ने चूज किया तो सही होगा। आपने इन तीनों मॉब्स में से किसको वोट करा था मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मोजैंग ने वैसे ये भी अनाउंस किया है कि 2024 minecraft का 15th anniversary celebration year होगा, लेकिन उन्होंने अभी तक साफ साफ नहीं बताया कि फैंस को नेक्स्ट ईयर उनसे क्या क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। उन्होंने बस अपने बड़े प्लान्स के हिंट जरूर दिए हैं। मोजैंग स्टूडियोज के head of franchise developer Kailin Walters ने एक प्रेस रिलीज में अपकमिंग फेस्टिविटीज के बारे में थोड़े बहुत हिंट्स दिए। उन्होंने इतना कहा है कि नेक्स्ट ईयर 2024 में हमें minecraft के काफी एक्साइटिंग एंड अमेजिंग अपडेट्स देखने को मिलेंगे। तो 2024 में minecraft की 15th anniversary celebration के लिए रेडी रहना। फिर minecraft लेजेंड्स के principal design director Craig ले ने minecraft लेजेंड्स के कुछ सुपर एक्साइटिंग अपडेट्स के बारे में बताया एंड इसमें नए लॉस्ट लेजेंड्स भी हैं जैसे कि क्रीपर क्लैश जो कि हैलोवीन के लिए आएगा एंड स्नो वर्सेस स्नाउट जो दिसंबर में रिलीज होगा। इस गेम का दिसंबर अपडेट भी टीज किया गया जिसमें frogs, new piglin unit and structure and witch allies add होंगे जो पोशन थ्रो कर सकते हैं। तो हाँ, minecraft लेजेंड्स प्लेयर्स के लिए एक काफी एक्साइटिंग अपडेट रहने वाला है। फिर इन सब चीजों के अलावा minecraft के लिए जल्द ही कुछ DLCs भी आने वाली हैं। First one is Minecraft Star Wars Path of the Jedi DLC जो कि इसी साल 7 नवंबर को मार्केट प्लेस पर रिलीज हो जाएगी। And second one is Planet Earth 3 DLC जो न्यू प्लैनेट अर्थ 3 की लॉन्च को सेलिब्रेट करने के लिए minecraft अर्थ की तरफ से रिलीज की जा रही है। तो हाँ, बस यही थी कुछ एक्साइटिंग अनाउंसमेंट जो कि इस साल के minecraft लाइव में की गई है। बाकी 1.21 update को लेकर मैंने जितने भी फीचर्स आपको बताए, ये मत सोचना कि सिर्फ यही चीजें आएंगी अपडेट में। जी नहीं, ये अपकमिंग अपडेट की कंप्लीट फाइनल पिक्चर नहीं है। इस लाइव इवेंट में मोजैंग ने बस वही फीचर्स बताए जो कि ऑलमोस्ट रेडी एंड बस टेस्ट किए जा रहे हैं। इनके अलावा भी कुछ चीजें हैं जो कि अपडेट में ऐड हो सकती हैं, जो कि मोजैंग आने वाले टाइम में हमें बताई देगा। बाकी रही बात इस अपडेट की रिलीज डेट की, तो वो अभी तक ऑफिशियली नहीं बताई गई, लेकिन इतना जरूर कहा जा रहा है ये अपडेट मिड 2024 में रिलीज होगा। तो हाँ, बस यार यही थी वो सारी इन्फॉर्मेशन जो कि मैंने आपको बता दी है। अगर आपको असैसिन्स क्रीड का राइज एंड फॉल जानना है तो उसके लिए लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो, एंड अगर आपको हमारे फेवरेट चाइल्डहुड गेम्स के बारे में जानना है तो उसके लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो for more gaming videos, and मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।